Benzofuran बनता है बेंजीन एंड फ्यूरेन के रिंग से। अब बेंजीन के साथ एक फ्यूरेन लगा है। फ्यूरेन क्या होता है, आपको मैंने ट्रिक्स के साथ पहले भी समझाया था कि जब भी कोई पेंटासाइक्लिक रिंग में ऑक्सीजन लग जाता है, मतलब ऑक्सीजन से हमने याद किया था कि जब भी रेन आएगी तो वहाँ पर ऑक्सीजन लगा होगा। तो ये कलरलेस होता है देखने में एंड लिक्विड होता है। इसका मॉलिक्यूलर फार्मूला की बात करें तो C8H6 and oxygen लगा होता है। अब इसको अगर मैं प्रिपेयर करना चाहती हूँ तो कैसे प्रिपेयर कर सकती हूँ? साइक्लो आइसोमराइजेशन मेथड से। किसकी साइक्लो आइसोमराइजेशन करवानी है? एल्काइन की ऑर्थो सब्स्टिट्यूटेड फिनोल के साथ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बेंजीन रिंग है जिसमें एक लगा है जी अल्काइन ग्रुप ऑर्थो पोजीशन पर, एक नीचे लगा है फिनोल ग्रुप। ओके, फिनोल क्या होता है, जब एक बेंजीन के साथ अल्कोहल लग जाता है तो वो फिनोल लग जाता है। अब हमने इसमें टोलुइन कैटलिस्ट दिया है, 80 डिग्री सेल्सियस पर रखा है 1 से लेकर 5 घंटों तक और हमें मिल गया अपना रिजल्टेंट प्रोडक्ट। medicinal uses की बात करें तो इसको हम एंटी इन्फ्लामेटरी वे से भी यूज़ करते हैं, जैसे इन्फ्लामेटरी मतलब जब इन्फेक्शन हो जाती है। एंटी कैंसर ड्रग्स की तरह भी यूज़ किया जाता है, जैसे कोई इनिशियल स्टेज पर अगर कैंसर है तो उसे ट्रीटमेंट के लिए। एंटीवायरल मीन्स टू से कि कोई वायरस एंटर कर गया बॉडी में। एंटी अल्सर, अल्सर बन जाता है। माइक्रोबियल, कोई भी माइक्रोब्स बॉडी में एंटर कर जाते हैं तो वो एंजाइम को एक्टिवेट करके उसको वहाँ से हटा देता है। तो इसकी ये medicinal uses होती हैं। अब देख लेते हैं जी benzothiophene.
3 मिनट्स की वीडियो में मैंने ऑलमोस्ट एक प्रोडक्ट का तो आपको बता दिया, अब दूसरा कंपाउंड स्टार्ट करवाने जा रही हूँ। तो दो कंपाउंड आप सिर्फ 3 मिनट्स में लर्न कर पा रहे हो, तो वीडियो को लाइक तो करना बनता ही है। एंड अगर चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आगे भी ऐसे इंपॉर्टेंट एंड शॉर्ट वीडियोस लेके आऊँगी। एंड देख लेते हैं benzothiophene. जिसने प्रीवियस वीडियो देखी है उसमें मैंने ट्रिक्स बताई थी कि आपको कैसे इसका लर्न करना है benzothiophene का। benzothiophene में एस यूज़ होता है पेंटासाइक्लिक रिंग में, क्योंकि एस एंड टी आगे पीछे होते हैं, इस ट्रिक से हम इसको याद कर लेते हैं। इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है जी C8H6S and इसका कलर है वाइट एंड देखने में ये सॉलिड होता है। अल्काइन सब्स्टिट्यूटेड टू ब्रोमोबेंजीन को अगर हम रिएक्ट करवा दें सोडियम सल्फाइड से या पोटाशियम सल्फाइड से तो हमें benzothiophene मिल जाता है, मतलब ये इसकी सिंथेसिस का मेथड है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं method of the synthesis of the benzothiophene. अब इसकी medicinal uses की बात कर लेते हैं। ये भी एक बायोलॉजिकल एक्टिविटीज़ में यूज़ होता है। बायोलॉजिकल एक्टिविटीज़ होती हैं ह्यूमन बॉडी से रिलेटेड। अब एंटी माइक्रोबियल मतलब अगर हमारी बॉडी में कोई माइक्रोब्स चले गए हैं जो हमें हार्म कर रहे हैं उसको ये फाइट करता है, कैंसर से फाइट करता है, इन्फेक्शन से, ऑक्सीडेंट अगर हमारे अंदर ऑक्सीडेंट बन जाए उसको ख़त्म करता है, डायबिटिक के तरीके से, एंटी डायबिटिक तरीके से भी ये वर्क करता है। सो ये जो स्ट्रक्चर्स हैं ये बायोलॉजिकल एक्टिविटीज़ करती हैं, ड्रग्स की तरह यूज़ होती हैं, लेकिन ये डॉक्टर्स के गाइडेंस के अंदर ही लेनी चाहिए। Thank you for watching.